हाय दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel doctor world XYZ में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं monocef इंजेक्शन के बारे में कि इसका यूज कहाँ होता है, कैसे होता है और इसका डोज कितना होता है, किसको कितना दिया जाता है। सारी जानकारी आज मैं देने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो देरी ना करते हुए हम चलते हैं अपने वीडियो की ओर। सबसे पहले दोस्तों, यहाँ पे इसका नाम आप देख ही सकते हैं, monocef एक ग्राम लिखा हुआ है और इसका फार्मूला यहाँ पे आप देख सकते हैं, ceftriaxone injection आईपी। और यहाँ आप देख सकते हैं आईवी और आईएम, मतलब इसको आईवी और आईएम दोनों यूज कर सकते हैं, मतलब नस में भी लगा सकते हैं और मांस में भी, ठीक है। आईवी का मतलब वेन में लगाना होता है और आईएम का मतलब मांस में। दोस्तों, बात करते हैं अब इसके यूज की कि इसको यूज कहाँ कहाँ कर सकते हैं। तो आप जान लीजिए कि यह एक एंटीबायोटिक injection है, एंटीबायोटिक के कैटेगरी में आता है। दोस्तों, जबकि ये एंटीबायोटिक injection है तो आप समझ ही सकते हैं कि इसको हम हर जगह दे सकते हैं, हर एक बीमारी में यूज कर सकते हैं। जैसे कि आपको न्यूमोनिया हो गया या फिर आपके दिमाग में कोई बीमारी हो गई या फिर आपके ब्लड में इन्फेक्शन हो गया या फिर आपके यूरिनरी ट्रैक्ट मतलब मूत्र मार्ग में कोई इन्फेक्शन हो गया या फिर आपके पेट में कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया, उस इन कंडीशनों में हम monocef इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। और इसी तरह जैसे किसी का सीजर हुआ है या किसी को कट पिट गया है या फिर किसी को टांसिल रोग है, मतलब गले में जो दिक्कत होती है, तब भी हम monocef इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं, क्योंकि monocef इंजेक्शन आपको बहुत ही जल्दी आराम देता है। monocef आपको बहुत ही जल्दी बेहतर महसूस कराता है। दोस्तों, इसको हम लगभग सारी बीमारियों में यूज कर सकते हैं, लेकिन इसकी यूज करने की कंडीशन होती है। तो इसका डोज़ आप किसी को भी ऐसे नहीं लगा सकते। इसकी डोज़ एस इसका डोज़ नियमित होता है, जैसे कि आपको अगर monocef एक ग्राम injection लगाना है किसी को तो उसकी एज कम से कम 16 साल से ऊपर होनी चाहिए और साथ ही साथ उसकी हेल्थ कंडीशन के हिसाब से लगाया जाता है। अगर उसको दिक्कत जितना है उस हिसाब से लगाया जाता है। साथ ही साथ उसके बॉडी के वेट और उसके बॉडी के फिटनेस पर भी निर्भर करता है। ऐसा नहीं है कि अगर इसको, इसका रूल है कि 16 साल प्लस को लगाना है आपको तो वो कितना ही पतला दुबला हो बेचारा, टीबी का मरीज हो और एकदम ख़त्म हो चुका हो तो उसको लगा दे, तो ऐसा नहीं हो सकता। उसकी फ़िटनेस पर भी ध्यान दिया जाता है, उसी हिसाब से इसको लगाया जाता है। Monocef injection 125 mg से लेकर के ये दो ग्राम तक आता है, ठीक है। और सभी injection को लगाने का रूल होता है। जैसे 125 mg है तो ये अक्सर कर बच्चों के लिए आता है, उन बच्चों के लिए जो कि एक साल से लेकर के पाँच साल तक के हैं, उनको लगाया जाता है। लेकिन उनको भी लगाने के लिए उनकी बॉडी फिटनेस का ध्यान दिया जाता है। उसके बाद इसको उसी हिसाब से लगाया जाता है कि कितना लगाना है। अगर बच्चा कमज़ोर है तो 125 mg की बजाय हम उसको 100 mg या फिर 75 mg ही लगाएंगे। और इसको आप सुबह शाम दे सकते हो, बीडी दे सकते हो, ठीक है। और जैसे कि मैंने पहले ही बताया था, इसको आईएम और आईवी दोनों यूज कर सकते हो। तो आशा है आपको समझ में आ गया होगा। और इसी तरह के जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को एक लाइक कर दीजिए।